बलकि उसके आने वाली पीडियों का भविश भी सुरक्षित हो जाता है आप सभी जामते हैं कि पहले जब गरीब परिवार में बिमारी आती थी तो उसके पाथ दो ही विकल्प होते थे या तो अपनी आँखों के सामने अपनों को जीवन के लिए संगर्ष करते देखें या फिर मकान, दुकान, खेट, खलिहान जो भी थोड़ा बहुत पास में हो उसे बेचें या गिर भी रखें पीडी दर पीडी गरीब को गरीब रखने के इस कुछ चक्रों को भी NDA सरकार की अनेक योजनाओं ने तोड़ दिया है गांदी जी से लेकर बाबा सा बांबेड कर और लोहिया जी तक सभी ने जिस सोशल जस्टिस की सामाजिक न्याय की अवधारा की थी और मैं समता हूँ हम जो कर रहे हैं वो यही सच्चा सोशल जस्टिस है सामाजिक न्याय एंडिये सरकार ने वोट बेंक की राजनीति को विकास वात की राजनीति में बदला है यह एंडिये सासन ही है जिसमें छोटे किसानों रहिडी पट्री फुटपांत वालों को पहली बार मदद मिल रही है हमारे विश्वक अर्मा सात्यों को भी पहली बार ये विश्वास मिला है कि उनके लिए भी कोई सरकारी योजना बन सकती है सात्यों गरीबी से भारत की इस लड़ाई का एक और पक्षा है आप सब ये भी जानते हैं कि पहले हमारी माता और बहनों के नाम पर प्रोपर्टी खरिनने का चलन कमी था वे एक प्रकार से घर के समाज के आर्थिक फैसलों से कटी हुई थी देश की आधी आबादी और परिवार को चलाने वाली ताकत का जब ये हाल हो तो गरीबी से पार पाना आसान कैसे हो सकता था अब जब बहनों के नाम बैंक अकाउंट खुले उनके नाम पर घरों की रजिस्ट्री हुई उनके नाम पर रण मिलने लगे तो एक नया सामर्त समाज में पैदा हुआ मुद्रा योजना की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बहने है स्टार्ट अप इंडिया की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बेटिया है जो देश में नव करोड स्वयम सहायता समू बने है उनकी सबसे बड़ी लाभारती गाउं बर रहने वाली दलीत पिछडे आदिवासी समायत की बेहने मैं पिछ़ले जनों मत्रपदेश गया था एक आदिवासी गाउं में गया था वहाँ ये स्वयम सहात्या समूग की आदिवासी बेहनों से मिलना हुआ जितने समूग उन्हें का अब तो हमेरी पहचान है हम लगपती दीजी है हमारा कारोवार इतना है कि आज हम लगपती बन गए है ये बहुत बड़ा परिवर्तन है साथियों साथियों एंडिये सरकार ने महिलाओं के कल्यार को उनकी तकलीफ कम करने को सरवोच्च प्रात्विक्ता दिये है जब घर में टॉइलेट बना तो बहनों को सम्मान और सुरक्षा दोनों मिला जब नल से जल आया गैस का सिलेंडर आया तो उनकी परेशानी कम हुई उनके समय की बचत हुई है इस समय को वो अपने परिवार की आए बढ़ाने में उप्योग कर रही है ये सिर्फ गरीबी से बहार निकलने का प्रयास नहीं है बलकि विमेन लेड डेवलप्मेंट का रास्ता है जिसे एंडिये ससक्त कर रहा है आज डिफेंस से लेकर माइनिंग तक हर सेक्टर को बेटियों के लिए खोल दिया गया है देश को पहली आदिवासी महिला राष्पती देने का सौबाग्या एंडिये को मिला है साथियों नव साल में हमने केवल एक लक्ष के साथ काम किया है कि हम देश स्वास्यों का खास कर गरीब और बंचित का जीवन बहतर बना सके मैं चाहूंगा कि जो लोग अकेडेमिस से जुड़े है गवर्नेंस टडिस से जुड़े है वो इस दिशा में रिसर्च करें किसी भी सरकार का फ्यूचर विजन क्या है स्केल ऑफ वर्किंग क्या है स्पीड ऑफ पर्किंग क्या है उसकी वर्ट स्पिरिट क्या है इसका मुल्यांकन किया जाए इन सभी परामिटर्स पर NDA सरकार का काम न केवल असाधान साबित होगा बलकि एक मोडल के तोर पर उबरेगा हम केवल आज की जरुतों के लिए काम नहीं कर रहे हैं हमाने वाली पीडियों के बविश्कों भी सुरक्षित बना रहे हैं मैं आपको एक उधान देता हमारे ये बहुत आसान था कि आजादी के 45 साल पूरे होने पर हम भी कोई समारक बना देते दिल्ली में कोई ऐसी हिमारत अपने नाम पर खड़ी कर देते या कोई मुर्ती लगवा देते हैं लेकिन हम देश के कौने कौने में एक लाख अमरुत सरवर बना रहे हैं हमारा स्केल हमारा स्पीड हमारी स्पिरीट और इसकी वज़े से हमारे काम का स्कोप ये अभुद्पुर्वा है हम विकांज भी कर रहे हैं और विरासत को भी सहज रहे हम बेकिन इंडिया पर भी बन दे रहे हैं और पर्यावरन की रक्षा भी कर रहे हैं साथियों हमारी नियत साब है नीतिश पस्ट है और नियने ठोस है NDA सरकार ने बीते नव वर्षों में ब्रस्टा चार के हर रास्ते को बंद करने के लिए हर संभव प्रयास किये पहले सप्ता की गलियारों में जो बिचोलियों गुमते थे हमने उनको बहार कर दिया है हमने टेक्नोलोजी की मदद से लिकेज की हर संभावनाओं को दूर किया है जंदन, आधार, मुबाईल इसकी त्री शक्ति से हमने करोडों फरजी लाभार्तियों को गरीबों का हक छिनने से रोका है आप सोचिए देश में करीब करीब दास करोड ऐसे फरजी लाभार्ति थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और जिने सरकारी मदद जा रही थी ये पैसे मेरे किसी गरीब भाई बेहन के थे, किसी आधिवासी के थे, किसी पिछडे और दलीच साथी के थे ये NDA सरकार है जिसने गरीब से हो रही इस लूट को बंद किया है इन नव वर्षों में 30 लाख करोड रुपिये, यहां कड़ा छोटा नहीं है 30 लाख करोड रुपिये डारेक बेनिफिट ट्रांसपर डीबीटी के जरिए सीधे लाभार्तियों के मैंक हातों में पहुँचे ऐसा करके हमने गरीबों का कम से कम तीन लाख करोड रुपिया गलत हाथों में जाने से बचाया साथियों लोक तंत्र में राज नीती अलग अलग वीजन को देश के सामने रखने का एक माध्यम होती है लेकिन हर वीजन का हर विचारधारा का मकसद एक ही होता है गुड गवनन्स और देश वाज़ियों की सेवा पोलिटिक्स में प्रतिशपरता हो सकती है लेकिन सत्रुता नहीं होती आखिकर हम एक ही देश के लोग है एक ही समाज का हिस्सा है लेक्स्झ लेक्स्य प्रतिशुच अगै येक ROM एक हर वोग हे लेक्स्थटा ख़ श都 एकर प्रतिशब रखनी लेक्स्टाना थाह